वीडियो लाइक ज़रूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज़ ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
देखिए यूपीपीसीएस 2024 का प्रीलिम्स का और मेंस का ग्रुप कंप्लीट शुरुआत से सिलेक्शन तक की तैयारी का वन स्टॉप डेस्टिनेशन है। सब कुछ इसी में मिलेगा, प्रैक्टिस भी कराई जाएगी, स्टडी मटेरियल भी दिया जाएगा, सारी चीजें सिर्फ उतनी कराई जाएँगी जिससे सिर्फ और सिर्फ सिलेक्शन लिया जा सके। तुरंत आप हमारे इन तीन नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप करके जानकारी लेके इसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ भी पढ़ने की कहीं से कुछ जरूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ जितना इस ग्रुप में दिया जाएगा सिर्फ और सिर्फ उतना पढ़ना है और आराम से सिलेक्शन हो सकता है।
यूपीपीसीएस 2023 का मेंस का GS 5 का पेपर देख लेते हैं। देखिए 2023 का मेंस का सिलेबस में परिवर्तन हुआ था। इसमें ऑप्शनल पेपर के जो दो पेपर होते थे उनको हटा के अब uttar pradesh स्पेशल का GS 5 और GS 6 इन दोनों को इंट्रोड्यूस किया गया है। फॉर्मेट बिल्कुल सेम रखा गया है। 20 क्वेश्चन इसमें भी पूछे गए हैं, ठीक है। 10 क्वेश्चन जो है पूछे गए हैं 8 नंबर के, 125 वर्ड के, करीबन 7 मिनट के आसपास इसका आंसर लिखना होता है हर क्वेश्चन का। 10 क्वेश्चन पूछे गए हैं 12 नंबर के, 200 वर्ड के, और करीबन इसमें आपको 10 से 10.5 मिनट में हर एक क्वेश्चन का आंसर लिखना होता है। कुल मिला के 3250 वर्ड लिखने होते हैं इसमें पूरा, पूरे पेपर में। सबसे इंपॉर्टेंट टास्क होता है पेपर में कि पूरा का पूरा paper attempt करना 3 घंटे के अंदर, सारे क्वेश्चन का आंसर लिखना प्रॉपर, जितना क्वेश्चन में पूछा गया है पॉइंट टू पॉइंट, जितना सारे कीवर्ड्स को इंक्लूड करके विद इन वर्ड लिमिट्स और विद इन टाइम लिमिट। देखिए GS 5 6 क्योंकि पहली बार इंट्रोड्यूस किया गया था और study for civil services ने आपसे कमिटमेंट किया था कि GS 5 6 का complete study material, most expected questions और pyq हम देंगे और पूरा हमने दिया भी था। 3 playlist है हमारी, ठीक है। उसमें GS 5 6 का एक है, GS 5 6 की कंप्लीट जो ऑफिशियल सिलेबस दिया हुआ है उसके पॉइंट टू पॉइंट कंप्लीट पापा वीडियोस दिए हुए हैं उसमें, उससे आपकी कंप्लीट थ्योरी अंडरस्टैंडिंग पूरी क्लियर हो जाएगी, पूरी प्रिपरेशन की playlist है वो। दूसरी एक playlist है 5 6 के जो जितने ऑफिशियल सिलेबस में पॉइंट लिखे हुए हैं उस पर मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस, ठीक है। और तीसरी एक playlist है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की, क्योंकि पहले भी यूपी स्पेशल के क्वेश्चन तो पूछे ही जाते थे ना, GS 1 2 और 3 में कुछ कुछ पॉइंट थे इसके यूपी स्पेशल के, तो उनकी भी playlist हमने बाकायदा बिल्कुल विद मॉडल आंसर और डिटेल एनालिसिस के साथ कि और किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, ये 3 playlist हमने दी थी। आपने अगर जिन लोगों ने भी इन तीनों playlist को फॉलो किया है पूरा स्ट्रिक्टली, तो ऑलमोस्ट पूरा का पूरा पेपर लिख के आओगे। कई क्वेश्चन तो डायरेक्टली ही पूछ लिए गए हैं। पहली बार पेपर इंट्रोड्यूस किया गया है, एक आध क्वेश्चन डीप में पूछे गए, बाकी ज्यादातर क्वेश्चन डायरेक्टली सिलेबस के पॉइंट में ही क्वेश्चन आगे पीछे जोड़ के पूछ लिए गए हैं और सारा हमने कवर कर रखा है इन 3 playlist में, आप जरूर देख लीजिएगा। इन playlist को मैं वीडियो की पिन कमेंट में दे दूँगा, आप देखिएगा जरूर। तो इसी की जो जीएस की 5 6 की playlist है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की, इसी में 2023 के क्वेश्चंस के With model answer detailed analysis और प्लस मॉडल आंसर और प्लस उससे रिलेटेड और कौन से क्वेश्चन आगे आने वाले मेंस में पूछे जा सकते हैं, उसका जो है जल्दी वीडियो देंगे। अभी एक शॉर्ट एनालिसिस कर लेते हैं कि क्वेश्चन कौन कौन से पूछे गए हैं, सिर्फ क्वेश्चन क्वेश्चन देख लेते हैं एक बार। अच्छा, एक और बात है भाई, क्वेश्चन में भी कई सारे टाइप होते हैं। क्रिटिकली एनालाइज हो गया, कभी क्रिटिकली एग्जामिन हो गया, एनालाइज हो गया, इल्यूसिडेट हो गया, इलेबरेट हो गया, एक्सप्लेन हो गया, कॉमेंट हो गया, थ्रो लाइट ऑन हो गया। तो इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Types of question in UPPCS mains या types of questions in mains exam by study for civil services का वीडियो आप यूट्यूब से देख सकते हैं। उसमें सारे टाइप में क्या आंसर लिखना पड़ता है, मतलब कौन से टाइप के क्वेश्चन में क्या क्या की चीजें लिखनी पड़ती हैं, कौन कौन से कीवर्ड डालने पड़ते हैं, क्या क्या इंट्रोडक्शन लिखना पड़ता है, वो सब बताया मैंने डिटेल में। पहला क्वेश्चन है भाई कि अपॉइंटमेंट ऑफ एडवोकेट जनरल, क्योंकि सेंट्रल लेवल पे होता है अटॉर्नी जनरल, स्टेट लेवल पे एडवोकेट जनरल, तो एक कॉमन ही होती है ये कि क्या क्या चीजें जो है कैसे कैसे अपॉइंटमेंट होता है और क्या फंक्शन है ये, लेकिन यहाँ पे क्रिटिकली एग्जामिन करना था, समझ रहे हैं, डायरेक्ट आंसर नहीं लिखना है। नेक्स्ट भैया कि nature of regional parties in Uttar Pradesh, ठीक है, और प्लस उनके क्या इंपॉर्टेंस है। इसके बाद है ये वाला क्वेश्चन तो अभी हम लोगों ने जो वीपीओ वाली वैकेंसी आई है ग्राम पंचायत ऑफिसर, उसका कंटेंट डेवलपमेंट करने में किया था, और प्लस इस पे बेस्ड जो है मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस भी कराए हुए हैं मेंस में। ये डायरेक्टली सिलेबस का पॉइंट है कि भाई क्या क्या पॉसिबिलिटीज हैं टूरिज्म की, टूरिज्म इन uttar pradesh, ये पॉइंट ही है सिलेबस का। देखिए बस आगे इतना सही जोड़ के हो गया भाई, सिलेबस का पॉइंट डायरेक्टली पूछ लिया, पूरा कवर किया हुआ है हम लोगों ने, और बाकायदा वीडियो भी इसका फ्री दिया हुआ है। Explain the security challenges in border areas of Uttar Pradesh, directly question कराया हुआ है, ये प्रिपरेशन का मटेरियल दिया हुआ है। बाकी अभी डिटेल्ड आंसर के साथ इन सबके और पूरी कंप्लीट एनालिसिस के साथ आपको वीडियो मिलेंगे जल्द से जल्द, ठीक है। उसी gs5 6 की जो pyq की playlist है उसी में जोड़ देंगे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई architectural features of monuments of Agra के बारे में पूछा गया है। कोई भी जो है साइट्स ये हड़प्पन सिविलाइजेशन की जो uttar pradesh में उनसे रिलेटेड भाई पूछा गया, उनके नाम हम लिखिए, आइडेंटिफाई करिए। रोल ऑफ uttar pradesh इन जो है non cooperation movement, direct question आया सिलेबस से, इसको जो है डायरेक्टली हमने वीडियो भी बना के दिया था इसका, आप देख सकते हैं अभी टेलीग्राम में मैंने शेयर भी किया है इसका वीडियो। ऑपरेशन कायाकल्प जो है प्राइमरी और जो अपर प्राइमरी स्कूल है उनको मॉडल स्कूल या आदर्श विद्यालय बनाने में कितना जो है महत्वपूर्ण रहा है, तो ये इसके बारे में लिखना था। ये 11 से लेके जो है 20 तक तो डायरेक्टली सिलेबस ही के related question. Various stages of land reforms in uttar pradesh आया है इसमें, ठीक है, मतलब इसको डिस्कस करना था कैसे जो लैंडलेस एग्रीकल्चर लेबर है ये लैंड रिफॉर्म से बेनिफिट हो रहे हैं। Role of chief secretary in administration of uttar pradesh, अच्छा क्वेश्चन है ये, लेकिन है डायरेक्ट ही, ठीक है। फिर ये e district project of uttar pradesh government भी पूछ लिया फाइनली। ये बड़ा डीप में क्वेश्चन पूछा है, ग्रामीण uttar pradesh में जाति पदानुक्रम और शक्ति संरचना किस प्रकार संसाधनों तथा अवसरों तक पहुंच को प्रभावित करते हैं, अच्छा क्वेश्चन पूछा है ये। भाई एसटीएफ बनी थी uttar pradesh की, तो इस पे कोई क्वेश्चन आना ही था, डायरेक्टली करवाया भी हुआ है हमने, ठीक है। बाबा रामचंद्र एज पेजेंट लीडर पे भी जो है क्वेश्चन आ गया। ये सिलेबस का पॉइंट है ये सीधा सीधा, ठीक है, उसी में बस थ्रो लाइट ऑन करके क्वेश्चन जोड़ के पूछ लिया है, ठीक है।
uttar pradesh जो है एक इंपॉर्टेंट प्लेस है बुद्धिज्म के प्रोपेगेशन में, कई सारे इंपॉर्टेंट प्लेसेस भी हैं एक्चुअली बुद्धिज्म से रिलेटेड, तो वो सारे डिस्कस किए जा सकते थे। पहली आयुष यूनिवर्सिटी जो इस्टेब्लिश हुई है उसके नेचर और ऑब्जेक्टिव के बारे में पूछा है। स्टेट गवर्नमेंट के एफर्ट और इनिशिएटिव्स और पॉलिसी डायरेक्शन के बारे में पूछा है कि भाई क्या क्या इन लोगों ने किया है। uttar pradesh हेल्थ पॉलिसी 2018 में इंट्रोड्यूस की गई थी, तो उसके संदर्भ में चिकित्सा और स्वास्थ्य सेवा क्षेत्र में राज्य सरकार के प्रयासों का परीक्षण करना था। ये gs paper 5 है, मेरे हिसाब से मॉडरेट पेपर ही रहा, इस तरह से आया ये। बाकी इसका एनालिसिस जो है डिटेल्ड आंसर के साथ और प्लस और कौन-कौन से क्वेश्चंस रिलेट करके पूछ सकते हैं आगे आने वाले एग्जाम्स में, उसके एनालिसिस जल्दी जाइए।